तो बच्चों आज का हमारा टॉपिक है Le Chatelier principle. Le Chatelier principle को समझते हैं। जैसे ये हमारे पास एक कंटेनर है और कंटेनर पे दोनों साइड वाटर लेवल बराबर है। इस कंडीशन पे जैसे ये ए कंटेनर है, ये बी कंटेनर है, दोनों में वाटर लेवल बराबर है। अब इस कंटेनर को ऐसे ही छोड़ दिया जाए, दोनों कंटेनर को, क्या वाटर लेवल इसमें बदलेगा? नहीं बदलेगा। क्या वाटर ए टू बी आएगा या बी टू ए जाएगा? हाँ, वाटर ए टू बी आएगा, लेकिन जितना ए टू बी वाटर आएगा उतना ही बी टू ए जाएगा। मतलब ये यहां पर फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन बराबर है, तो इसको हम क्या कह रहे हैं? Equilibrium condition. तो ये कंडीशन हो गई equilibrium. अब इसमें अगर मैंने ए में वाटर ऐड किया, अगर मैंने ए में वाटर ऐड किया तो फिर वाटर कहां से कहां जाएगा? ए टू बी कब तक जाएगा? जब तक फिर वाटर लेवल बराबर ना हो जाए। इसका मतलब यह है कि अगर रिएक्टेंट साइड में कुछ ऐड करूं तो रिएक्शन फॉरवर्ड की तरफ बढ़ेगी, मतलब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट और बनेगा जब तक equilibrium अचीव ना हो जाए। अगर आप प्रोडक्ट ऐड करोगे या फिर बी में मैं वाटर ऐड करूंगा तो वाटर बी टू ए जाएगा। कब तक जाएगा? जब तक ए और बी दोबारा बराबर ना हो जाए। इसका मतलब क्या है? एक जो सिस्टम है, एक जो रिएक्शन है जो कि equilibrium में है, वो equilibrium को मेंटेन करना चाहेगी। अगर आप उस रिएक्शन में pressure, temperature, वॉल्यूम चेंज कर रहे हो और चेंज करने से वो equilibrium कुछ समय के लिए डिस्टर्ब जरूर होगा, लेकिन वो दोबारा अपने आप को रीगेन करेगा, और यही है Le Chatelier principle. ऐसा रिएक्शन के साथ भी होगा, और मैंने ये दो कंटेनर लेके वाटर लेवल से इसको समझा दिया। Le Chatelier principle states that if a dynamic equilibrium, dynamic मतलब रिएक्शन हो रही है, जितनी फॉरवर्ड हो रही है उतनी बैकवर्ड हो रही है, हालांकि concentration में कोई चेंज देखने को नहीं मिल रहा रिएक्टेंट प्रोडक्ट में, लेकिन जितनी फॉरवर्ड है उतनी बैकवर्ड है। In a, if a dynamic equilibrium is disturbed, disturbed by changing the condition such as pressure, temperature and volume. Pressure, temperature, volume की अगर मैं कंडीशन चेंज करूंगा तो equilibrium डिस्टर्ब जरूर होगा, लेकिन अपने आप को फिर से रीएस्टैब्लिश करने की कोशिश करेगा, और इसी को हम कहते हैं Le Chatelier principle.
In which direction equilibrium will shift. आप ध्यान से समझना कि equilibrium कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा। समझना इस बात को। जैसे अगर मैंने कहा रिएक्टेंट बढ़ा दिए, रिएक्टेंट बढ़ा दिए तो प्रोडक्ट की तरफ equilibrium शिफ्ट होगा। Equilibrium will shift in forward direction, मतलब रिएक्टेंट आपस में कंबाइन होकर प्रोडक्ट बनाने लगेंगे। तो अगर मैंने प्रोडक्ट बढ़ा दिए तो equilibrium will shift in backward direction. अब यहां पर एक रिएक्शन दी है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन होके अमोनिया बना रहे हैं। तो इसके लिए मैं एक कंटेनर बना लेता हूं कि भाई एक कंटेनर में रिएक्शन हो रही है और यहां नाइट्रोजन है, थ्राइस हाइड्रोजन है और ये आपस में टकराकर अमोनिया बना रहे हैं और इस प्रोसेस में हीट निकल रही है। अब इस पिस्टन को अगर मैं कंप्रेस करूं, अगर मैं इस पिस्टन को कंप्रेस करूं, कंप्रेस करूं मतलब pressure बढ़ा दूं। अगर मैं इस पिस्टन का pressure बढ़ाऊंगा तो pressure बढ़ाने पर क्या होगा, नाइट्रोजन हाइड्रोजन पास पास आएंगे, पास पास आएंगे तो इनके टकराने की संभावना ज्यादा होगी और टकराने की संभावना ज्यादा होगी तो अमोनिया फॉर्मेशन की भी संभावना ज्यादा होगी, प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी। तो यहां पर अगर आप इस पिस्टन को कंप्रेस करोगे, pressure बढ़ाओगे तो अमोनिया का प्रोडक्शन बढ़ेगा और अमोनिया का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो प्रोडक्ट का concentration बढ़ेगा। तो reaction will shift in forward direction. तो pressure बढ़ाने पर forward reaction होगी और forward reaction होगी तो equilibrium will shift in forward direction, forward direction. क्यों? क्योंकि forward reaction fast हुई तो equilibrium forward direction में शिफ्ट होगा। ऑन इंक्रीजिंग temperature, अब temperature बढ़ाते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो प्रोसेस है इसमें हीट निकल रही है, हीट निकल रही तो exothermic प्रोसेस है। डेल्टा एच, या तो आप डेल्टा क्यू लिख दो या इस क्यू को हटा के डेल्टा एच यहां पर निगेटिव है, एनर्जी रिलीज हो रही है, माइनस क्यू है, ऐसा लिख सकते हो। तो इस प्रोसेस में एनर्जी रिलीज हो रही है, हीट रिलीज हो रही है। अब यहां पर अगर मैं temperature बढ़ाऊं, देखो ऑलरेडी एनर्जी रिलीज हो रही है, तो अगर मैं इस प्रोसेस में हीट और बढ़ाऊंगा तो बैकवर्ड रिएक्शन होने लगेगी। ये exothermic रिएक्शन है, एनर्जी रिलीज हो रही है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उस हीट को कम करना चाहिए।
जैसे गाड़ियों में कंडेंसर लगाया जाता है ताकि वो हीट को एब्जॉर्ब करता रहे और गाड़ी ठंडी रहे। ठीक वैसे ही यहां पर अगर आप चाहते हो कि अमोनिया बनता रहे, ये रिएक्शन होती रहे होती रहे, तो आपको इसके अंदर की हीट को, इस कंटेनर की हीट को आपको बाहर कहीं एब्जॉर्ब कराना पड़ेगा, नहीं तो अमोनिया ब्रेक होके बैकवर्ड रिएक्शन करने लगेगा। तो अब देखो यहां पर ऑलरेडी हीट निकल रही है, exothermic रिएक्शन है और हम temperature बढ़ा रहे हैं। अगर temperature बढ़ाया और exothermic रिएक्शन है तो रिएक्शन क्या होगी? बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी। Reaction will occur in backward direction on increasing volume. तीसरा पॉइंट, अच्छा वॉल्यूम बढ़ा दें तो क्या होगा? ये पिस्टन उठाया, हमने वॉल्यूम बढ़ा दिया। अब वॉल्यूम बढ़ाने से नाइट्रोजन हाइड्रोजन दूर दूर चले जाएंगे। नाइट्रोजन हाइड्रोजन पास पास होते तो आपस में टकरा के अमोनिया बनाते, लेकिन यहां पिस्टन एक्सपांड हुआ, नाइट्रोजन हाइड्रोजन दूर दूर चले गए, तो अमोनिया भी क्या होगा? ब्रेक होने लगेगा। और अमोनिया ब्रेक होने लगेगा मतलब कि बैकवर्ड रिएक्शन बढ़ जाएगी। तो यहां पर वॉल्यूम बढ़ाने से बैकवर्ड रिएक्शन बढ़ेगी, या फिर हम कहें डिसोसिएशन ऑफ अमोनिया बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। Next question, describe the effect of addition of hydrogen, addition of methanol, removal of CO and removal of methyl alcohol. ठीक है, हमें एक रिएक्शन दी है। अब आप इस रिएक्शन को ऐसे कंपेयर करो कि भाई ये दो कंटेनर हैं और यहां पर ये ए है, ये बी है, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है। अगर मैं ए में वाटर डालूं तो कौन सी रिएक्शन होगी? फॉरवर्ड। बस वैसे ही अगर हाइड्रोजन एंड सीओ की concentration में बढ़ाऊंगा तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी, मीथेनॉल ज्यादा बनेगा। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, अगर मैं हाइड्रोजन बढ़ा दूं, हाइड्रोजन की concentration बढ़ा दूं, तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी, मीथेनॉल बनेगा। एडिशन ऑफ मीथेनॉल, अगर मैं मीथेनॉल ऐड कर दूं, मतलब बी कंटेनर में वाटर ऐड कर दूं, तो रिएक्शन कौन सी डायरेक्शन में होगी? बैकवर्ड में होगी। तो एडिशन ऑफ मीथेनॉल, अगर मीथेनॉल ऐड करा तो कौन सी होगी? बैकवर्ड।
फिर उसके बाद रिमूवल ऑफ सीओ, अगर सीओ को मैं रिमूव करूं, ध्यान से सुनना, अब रिएक्टेंट को हटाने की बात चल रही है। सपोज मैं यहां पर, यहां से मैं वाटर निकाल लेता हूं या निकालना स्टार्ट कर देता हूं। अगर मैं वाटर यहां से निकालने लगूंगा तो वाटर कहां से कहां मूव करेगा? अभी दोनों का वाटर लेवल बराबर है। अगर मैं यहां पे छेद कर दूं तो यहां से पानी निकलने लगेगा और वाटर बी टू ए आने लगेगा। अगर आप रिएक्टेंट निकालोगे तो भी रिएक्शन कौन सी डायरेक्शन में होगी? बैकवर्ड। फिर removal of C S three O H, अब इसको बंद कर देते हैं। अब एक काम करते हैं, मीथेनॉल निकालते हैं यहां से। अब यहां से मैं मीथेनॉल निकालने लगूंगा तो कौन सी रिएक्शन होगी? फॉरवर्ड। तो जो मीथेनॉल बनता जा रहा है उसे निकालते चलो, उसे कलेक्ट करते चलो, ताकि रिएक्शन फॉरवर्ड होती रहे। Next question, the dissociation of HI is independent of pressure while dissociation of PCl5 depends upon pressure applied Y. Reaction लिखते हैं, HI का dissociation H two plus I two बनाएगा, ये ट्वाइस HI, और वहीं PCl5 का dissociation PCl3 plus Cl2 बनाएगा। The dissociation of HI is independent of pressure. कैसे? अब देखो, यहां पर मैं बात करूं pressure की, तो यहां पर प्रोडक्ट में जितना pressure है उतना ही रिएक्टेंट में है। यहां गैसियस मोल्स, प्रोडक्ट के गैसियस मोल्स दो हैं, वन एंड वन, और यहां रिएक्टेंट के गैसियस मोल्स भी टू हैं। और अगर मैं यहां पर देखूं कि change in gaseous moles zero आ रहा है, यहां पर गैसियस मोल्स में कोई चेंज नहीं आ रहा, moles of product minus moles of reactant zero है। इस कंडीशन में गैसियस मोल्स में कोई चेंज नहीं आ रहा। अब देखो, आप यहां pressure बढ़ाओ कम करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट दोनों साइड मोल्स बराबर है, गैसियस मोल्स बराबर है। लेकिन यहां की हम बात करें, यहां पर अगर रिएक्टेंट साइड देखा जाए, रिएक्टेंट साइड अगर हम देखें तो गैसियस मोल्स वन है, और प्रोडक्ट साइड देखें तो गैसियस मोल्स टू है।
अब यहां पर क्या है कि दोनों साइड गैसियस मोल्स अलग-अलग हैं, pressure अलग-अलग है, तो pressure बढ़ाने और कम करने पर रेट ऑफ रिएक्शन अफेक्ट होगी, equilibrium अफेक्ट होगा, क्योंकि यहां पर delta NG change in gaseous moles zero नहीं है, वन है। अब थोड़ा सा इसको और समझ लूं, एक ट्रिक बता देता हूं कैसे निकालना है कि pressure बढ़ेगा तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा या कम होगा। इसको अपन एक बार और समझ लेते हैं। जैसे मैंने कहा PCl5 gives PCl3 plus Cl2, यहां equilibrium का साइन आएगा। अब देखो जिस कंटेनर में ये रिएक्शन हो रही होगी, अगर मैं उसको एक्सपांड करूंगा, उसको अगर मैं एक्सपांड करूंगा तो ये जो PCl5 है ये ब्रेक होगा PCl3 and Cl2 में। और अगर उस पिस्टन को कंप्रेस करूंगा, कंप्रेस करूंगा तो ये दोबारा PCl5 बनाएगा। इसको करने की एक सिंपल सी ट्रिक है pressure वॉल्यूम वाली। देखो यहां प्रोडक्ट साइड, प्रोडक्ट साइड कितने हैं, दो मोल है, तो यहां वॉल्यूम ज्यादा है और यहां वॉल्यूम कम है। यहां वॉल्यूम ज्यादा pressure कम, यहां वॉल्यूम कम pressure ज्यादा। इस कंडीशन में ये ज्यादा बनेगा और इस कंडीशन में ये ज्यादा बनेगा। बहुत सिंपल सी ट्रिक है, गैसियस वॉल्यूम बस देख लो, प्रोडक्ट में गैसियस वॉल्यूम ज्यादा तो वॉल्यूम ज्यादा pressure कम, इस कंडीशन में ये दोनों बनेंगे। फिर वॉल्यूम कम pressure ज्यादा तो इस कंडीशन में PCl5 बनेगा। ठीक है, तो ये एक ट्रिक है, अभी आगे और क्वेश्चन इस पे अपन करने वाले, तो ये ट्रिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कैसे लगाना है। अब देखो यहां पर क्या है, बराबर मोल्स हैं इसके और इसके, तो वो ट्रिक लगनी भी नहीं है और ली चैटलियर भी ये फॉलो नहीं करेगा। Does the number of moles of reaction product increases, decreases or remain same when each of the following equilibria is subjected to decrease in pressure? ये जो रिएक्शन है, अगर इन रिएक्शन में मैं pressure डिक्रीज करूं तो बताओ equilibrium मोल्स जो हैं, मोल्स ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के मोल्स बढ़ेंगे, कम होंगे या सेम रहेंगे। ठीक है, तो देखो हमको वही ट्रिक लगानी है। क्या बोल रहा है, इन डिक्रीज इन pressure, मतलब हम pressure डिक्रीज कर रहे हैं, सभी जगह हम pressure डिक्रीज कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारी कंडीशन हो गई कि हम pressure को डिक्रीज करने वाले हैं। आप दोनों तरीके से देख सकते हो। अब देखो अगर इस रिएक्शन में pressure बढ़ाओगे, pressure बढ़ाओगे तो ये दो गैस मोल पास आएंगे और बैकवर्ड रिएक्शन होगी। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, pressure डिक्रीज कर रहे हैं। Pressure डिक्रीज कर रहे हैं तो PCl5 ब्रेक होगा और forward reaction होगी। या तो आप ऐसे निकाल लो, या फिर इस रिएक्शन की वो जो मैंने ट्रिक बताई थी वो लगाओ। वॉल्यूम कहां ज्यादा, प्रोडक्ट में, तो यहां वॉल्यूम ज्यादा pressure कम। अगर आपको ये बनाना है तो ये कंडीशन चाहिए।
क्या कर रहे हैं हम? तो pressure डिक्रीज ही कर रहे हैं, pressure डिक्रीज ही कर रहे हैं, तो pressure यहां पर भी डिक्रीज ही हो रहा है। तो इस कंडीशन में कौन सी रिएक्शन होगी? फॉरवर्ड। अब देखो यहां पर ये सॉलिड है, हटा दो सॉलिड, ये सॉलिड है, हटा दो सॉलिड, सॉलिड का pressure नहीं होगा, pressure इसका होगा CO2 का। अब यहां पर ये CO2 का pressure है और प्रोडक्ट की साइड, प्रोडक्ट की साइड pressure कुछ नहीं है, reactants की साइड pressure है क्योंकि गैस मॉलिक्यूल है। अब देखो यहां पर गैसियस मोल्स वन है, यहां गैसियस मोल्स एक भी नहीं है, तो यहां वॉल्यूम ज्यादा तो pressure कम, और यहां वॉल्यूम कम तो pressure ज्यादा। हमें क्या करना है? Pressure को डिक्रीज करना है। अरे भाई pressure को ये देखो डिक्रीज करा, तो pressure को डिक्रीज करा तो कौन सी रिएक्शन होगी? बैकवर्ड। ठीक है, pressure को डिक्रीज करेंगे तो बैकवर्ड। अब देखो यहां पर ये सॉलिड हटा दो, ये सॉलिड हटा दो, यहां गैस के मोल चार, यहां गैस के मोल चार, दोनों तरफ गैसियस मोल्स बराबर। तो भाई यहां पर आप pressure डिक्रीज करो, pressure इंक्रीज करो, उसने खुद ही बोला है कि pressure डिक्रीज करना है, तो भाई यहां पर pressure वो क्या कर रहा है? डिक्रीज कर रहा है, तीनों के साथ डिक्रीज कर रहा है। अब यहां पर pressure का कोई रोल ही नहीं है, तो ये equilibrium पर है और हम इसको कहेंगे नो चेंज, यहां कोई चेंज नहीं होगा, यहां बैकवर्ड होगा, यहां फॉरवर्ड होगा और यहां कोई चेंज नहीं होगा। ये सिंपल सी ट्रिक है, आप सब जगह लगा सकते हो, नहीं तो जो मैंने पहला तरीका बताया था वैसे भी कर सकते हैं। ये ट्रिक को आपको लगा कर देखना पड़ेगा, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है इसमें। In which of the following reaction will get affected by increasing the pressure? Overall यहां पर इन सब सारी रिएक्शन में हम क्या करने वाले हैं? Pressure इंक्रीज करने वाले हैं, ठीक है। और pressure इंक्रीज करने के बाद आपको यह बताना है कि फॉरवर्ड होगी या बैकवर्ड होगी, या कोई चेंज नहीं होगा, equilibrium पे होगी। तो pressure हम सब में बढ़ाने वाले हैं। एक काम करते हैं, ट्रिक लिखना चालू करते हैं। देखो भाई यहां पर गैसियस मोल्स वन, यहां पर गैसियस मोल्स दो, यहां वॉल्यूम ज्यादा pressure कम, इसका मतलब इस कंडीशन पे ये ज्यादा बनेगा, इस कंडीशन पे pressure वॉल्यूम बढ़ाने और pressure कम करने पर ये ज्यादा बनेगा। हम क्या कर रहे हैं? Pressure बढ़ा रहे हैं, pressure बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब क्या है? अरे pressure कम कर रहे थे तो ये बन रहा था, अब pressure बढ़ाएंगे तो क्या बनेगा? ये ज्यादा बनेगा। और सीधी सी बात ये है कि pressure बढ़ाएंगे तो ये गैस मॉलिक्यूल पास पास आएंगे, पास पास आएंगे तो COCl2 ज्यादा बनाएंगे, तो कौन सी रिएक्शन होगी? बैकवर्ड।
अब देखो यहां पर ये सब गैस हैं, दो और वन, टू एंड वन। यहां पर गैसियस मोल्स थ्री, यहां पर गैसियस मोल्स थ्री, दोनों साइड गैसियस मोल्स हो गए बराबर, बराबर हो गए तो यहां पर नो इफेक्ट, कोई इफेक्ट नहीं आएगा और यहां पर ये equilibrium में रहेगा। आगे बात करते हैं, ये देखो ये सॉलिड हटाओ, यहां गैसियस मोल्स हो गए वन, यहां गैसियस मोल्स हो गए टू। यहां पर प्रोडक्ट में गैसियस मोल्स हैं टू, रिएक्टेंट में गैसियस मोल्स वन है। तो यहां पर वॉल्यूम ज्यादा pressure कम, ये ट्रिक है अपनी। और देखो ना गैसियस मोल्स वॉल्यूम अगर ज्यादा pressure कम, हमें क्या करना है, हमें क्या दिया है, pressure बढ़ा रहे हैं वो, मतलब इस रिएक्शन में जिस कंटेनर में ये रिएक्शन चल रही है उसका pressure बढ़ाया जा रहा है। अगर pressure कम किया जा रहा होता तो ये बन रहा होता, लेकिन pressure बढ़ाया जा रहा है, इसका मतलब बैकवर्ड रिएक्शन होगी, बैकवर्ड। तो यहां पर बैकवर्ड रिएक्शन होने वाली है। सेम क्वेश्चन है, यहां पर भी इन तीनों रिएक्शन में pressure बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। अब देखो pressure बढ़ाओगे, हाइड्रोजन सीओ पास पास आएंगे, मीथेनॉल बनाएंगे, कौन सी रिएक्शन होगी, फॉरवर्ड। Pressure बढ़ाने पर forward reaction होगी। अब ये बात सॉलिड, ये सॉलिड, अब यहां पर हम pressure बढ़ा रहे हैं, तो यहां पर pressure बढ़ा रहे हैं। अब देखो यहां पर गैसियस मोल्स नहीं है, रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में है। ट्रिक लगाओ, वॉल्यूम ज्यादा pressure कम। हम क्या कर रहे हैं, अगर ये कंडीशन होगी, देखो यहां पर गैसियस मोल्स वन है, यहां एक भी नहीं है, मतलब यहां वॉल्यूम ज्यादा, वॉल्यूम ज्यादा तो pressure कम, मतलब इस कंडीशन पे ये ज्यादा बनेगा। लेकिन हमें ये कंडीशन दी है कि नहीं, चलो जाके देखते हैं। हमको बोला है pressure बढ़ रहा है, pressure बढ़ रहा है, इसका मतलब pressure कम होता तो ये ज्यादा बनता, pressure कम होता तो ये ज्यादा बनता, लेकिन pressure बढ़ रहा है, इसका मतलब बैकवर्ड रिएक्शन होगी। सब NCERT के क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां gaseous mole four plus six plus four ten, यहां गैसियस मोल फाइव फोर नाइन, तो यहां पर गैसियस मोल्स ज्यादा, वॉल्यूम ज्यादा, pressure कम। इस कंडीशन में ये ज्यादा बनेगा, इस कंडीशन में forward reaction होगी।
और pressure ज्यादा वॉल्यूम कम, इस कंडीशन में बैकवर्ड रिएक्शन होगी। तो हम कर क्या रहे हैं, हम तो pressure बढ़ा रहे हैं, हमने तो सारी रिएक्शन में pressure बढ़ाया है, तो यहां पर हम pressure बढ़ा रहे हैं, pressure बढ़ा रहे हैं, तो pressure बढ़ाना इनके फॉर्मेशन के लिए फेवरेबल होगा, इस वजह से यहां होगी बैकवर्ड रिएक्शन।